हेलो नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हो आप? मैं Karan Chaudhary आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आप सभी कैसे हैं? बिंदास हैं, बढ़िया। आपकी तैयारी कैसी चल रही है? प्यारे साथियों, आज की क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज की क्लास बहुत ही जबरदस्त होने वाली है, आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है। आज की क्लास में हम बात करेंगे संविधान सभा की बैठक के बारे में। संविधान सभा की बैठक के बारे में सारे डायमेंशन को समझेंगे, सारी चीजों को मैं आपको बताऊंगा। संविधान सभा की बैठक पहली कब हुई, दूसरी कब हुई, तीसरी कब हुई, चौथी कब हुई, और आपको रूबरू कराऊंगा कुछ ऐसे विशेष फैक्ट के साथ जो आज तक आपने कभी नहीं पढ़े होंगे। इसी विद्यार्थियों के कमेंट मुझे पढ़ने दीजिए, दिख नहीं रहे कमेंट्स। बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में, बहुत बहुत स्वागत है और पढ़े कीजिए। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत welcome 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 welcome. थोड़ा सिर्फ नजर किसको, ठीक है। नमस्कार नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। नमस्ते नमस्ते सर, प्रिया जी, सौरभ चौधरी, हेलो भैया, hi, welcome to all of you in my class. तो टुडे आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही बिंदास फैक्ट जो आज तक आपने जिंदगी में कभी नहीं पढ़े होंगे। आप किसी भी बुक के साथ, लक्ष्मीकांत किसी भी किताब के साथ आप कंपेयर करोगे तो आपको बेहद मजा आएगा। संविधान सभा जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे और आपको मैंने बताई थी संविधान सभा के कुछ जिक्र। भारत की संविधान सभा विश्व की सबसे बड़ी संविधान सभा रही। भारत की संविधान सभा में तीन सौ नवासी मेंबर हुआ करते थे और पाकिस्तान के बंटवारे के बाद भारत की संविधान सभा में दो सौ निन्यानवे सदस्य बचे। तो भारत की संविधान सभा अपने आप में एक बहुत ही उम्दा संविधान सभा बनकर उभरी थी। आज हम पढ़ेंगे संविधान सभा के बारे में। आज मेरे बगल में गौतम गंभीर साहब आए थे, उनको मैं सुन रहा था मेरी जस्ट कॉलोनी में ही, तो वो कुछ क्रिकेट के बारे में बातचीत कर रहे थे, बड़ी अच्छी अच्छी, तो मुझे ही बड़ा अच्छा लगा उनसे बातचीत सुन के। तो हमने भी सोचा कि हम भी कुछ फ्यूचर में ऐसा कुछ करें आपके लिए कि भाई ऐसे कुछ डिस्कशन होने चाहिए ना, मजा आता है ऐसी चीजों को पढ़ने में, पढ़ाने में। तो चलिए, स्वागत है आप सभी का क्लास में। तो आज पढ़ेंगे संविधान सभा के बारे में, संविधान सभा की बैठकें कब कब हुई, संविधान सभा में क्या क्या हुआ, इसके बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। संविधान सभा की बैठक आज का टॉपिक है। आपको जो भी डाउट हो, कोई समस्या हो तो आप क्लास में पूछते चलना। संविधान सभा की बैठक पहला टॉपिक लिखूंगा मैं, पीडीएफ आप लोगों को मिल रही है। संविधान सभा की बैठक। सबसे पहले तो एक लोगों को बहुत बड़ी समस्या होती है कि बहुत सारे विद्यार्थियों को ये पता नहीं होता कि बैठक और सत्र में क्या फर्क है, और लक्ष्मीकांत जैसी किताबों में बैठक और सत्र को एक ही बता रखा है, या उन्होंने सत्र की चर्चा नहीं करी है, उन्होंने बैठकों की चर्चा कर रखी है। संविधान सभा में बैठक और सत्र दोनों में अलग अलग अंतर है। यानी सत्र का मतलब होता है सेशन। अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो एक शब्द आपने सुना होगा सत्र, सत्र को आप लोग बनते हैं सेशन, और इसीलिए एक बहुत बड़ा डाउट आपके लोगों के मन में बनता है कि संविधान सभा की पहली बैठक में दो सौ सात सदस्यों ने हिस्सा लिया, कहीं पर आपने लिखा देखा है 211 मेंबर ने हिस्सा लिया। यकीन मानिए कि आज से दो तीन साल पहले इस जानकारी के बारे में मुझे भी पूरी तरीके से क्लैरिटी नहीं थी। संविधान सभा की बैठक और संविधान सभा के सत्र में बहुत बड़ा डिफरेंस है। संविधान सभा की बैठकें अलग है, संविधान सभा के सत्र अलग है। आज मैं आपको क्लियर कराऊंगा कि संविधान सभा की बैठकों में और सत्र में कितना डिफरेंस है। संविधान सभा की बैठकों की मैं बात करूं तो करीब 167 बैठकें हुई और संविधान सभा के सत्र की बात करूं तो अगर मैं बारहवें सत्र को भी लगा लूं 24 जनवरी वाले को, तो टोटल मिला के 12 सत्र होते हैं। कुछ जगह लोग इसे 11 सत्रों के रूप में देखने को कुछ जगह आपको ही मिल जाएगा। लेकिन आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा संविधान सभा की पहली बैठक। एकदम बेसिक से शुरुआत करेंगे कि पहली बैठक कैसे हुई, इसमें क्या-क्या चीजें हुई। 9 दिसंबर 1946 की पहली बैठक के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। आज हम जिक्र करेंगे पहली बैठक के बारे में, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको समझाना चाहूंगा संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई। अगर पहली बैठक की आप बात करें तो संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। अब आप पूछेंगे गुरुजी ये क्या था? देखो सबसे पहले एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि साला पहला सत्र कब लगा था। सबसे पहला सत्र संविधान सभा का ये कब लगा था, सबसे पहले हम इसके बारे में बात करते हैं। संविधान सभा का पहला सत्र कब लगा था इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। संविधान सभा के प्रथम सत्र के बारे में चर्चा करूं, अगर आपसे कोई पूछे संविधान सभा का प्रथम सत्र कब लगा, प्रथम सत्र, देखो सत्र के अंदर ही बैठक आएगी, तो अगर मैं पहले सेशन की बात करूं तो संविधान सभा का पहला सेशन शुरू हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 से कब तक चला था पहला सत्र, ये पूछा जाता है, तो ये चला था आपके 23 दिसंबर 1946 तक। ये देखो ये पहला सेशन है, ये प्रथम सत्र है। इस प्रथम सत्र के अंदर प्रथम जो बैठक हुई थी हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। यानी आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि संविधान सभा का पहला सत्र हुआ, इस पहले सत्र में 9 दिसंबर 1946, 10 दिसंबर 1946, मेरे प्यारे दोस्तों आप लिखते जाओगे आपको मजा आएगा, 11 दिसंबर 1946, 12 दिसंबर 1946, 13 दिसंबर 1946, चलिए मैं और बताता हूं, 13 दिसंबर 1946, इसके बाद आप देखोगे तो 16 दिसंबर 1946, इसके बाद आप देखोगे तो 17 दिसंबर 1946, 17 दिसंबर 1946, इसके बाद आप पढ़ोगे तो 18 दिसंबर 1946, इसके बाद 19 दिसंबर 1946, इसके बाद 21 दिसंबर, 21 दिसंबर 1946, इसके बाद 22 दिसंबर 1946 और इसके बाद 23 दिसंबर 1946। ये इंफॉर्मेशन आज तक आपने किसी किताब में न देखी होगी ना आपने सुनी होगी, ठीक है। संविधान सभा के पहले सत्र में इतनी सारी बैठकें हुई, अगर टोटल आप गिनोगे तो टोटल बैठकों की संख्या आपको 11 मिलेगी। यानी एक प्रश्न बनता है बहुत ही प्यारा सा कि संविधान सभा के पहले सत्र में कितनी बैठकें हुई। संविधान सभा के पहले सत्र में 11 बैठकें हुई। और आज आप क्या पढ़ोगे? प्रथम बैठक के बारे में आप पढ़ोगे। तेरह दिसंबर, नौ दिसंबर, ग्यारह दिसंबर, यही आप लोगों ने सिर्फ सुनी है। सपना सिन्हा जी, जनरली बच्चा इन्हीं बैठकों के बारे में सुना है कि आप लोग लक्ष्मीकांत पढ़ते हो तो उन्होंने इसकी चर्चा की है, इसकी चर्चा की है, इसकी चर्चा की है, बारह की, सोलह की, सत्रह की, अठारह की, उन्नीस की, इक्कीस की, बाईस की, तेईस की, इन ग्यारह बैठकों की चर्चा लक्ष्मीकांत की पुस्तक नहीं करती है, जो कि अपने आप में एक बड़ी बुराई है। अब लक्ष्मीकांत साहब तो नहीं रहे, पर भविष्य में टाटा या भविष्य में जो है मैग्रा हिल इन चीजों को सुधार के कुछ और इंप्रूवमेंट बुक्स में कर सकता है, जिससे कि बहुत सारे युवा विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए प्रश्नों में गलती ना करेंगे। पहले सत्र में ग्यारह बैठकें कंडक्ट हुई। ये ग्यारह बैठकें जो आप देख रहे हो, समझ में आया? तो सेशन क्या होता है? जैसे आज हमारे पार्लियामेंट में सेशन चलते हैं, विंटर सेशन चलता है। आज हमारे पार्लियामेंट में आप देखते हो कि हमारे पार्लियामेंट में आप विंटर सेशन है, हमारे पार्लियामेंट में मानसून सेशन है। ऐसे ही उस समय भी सेशन थे और हर एक सेशन के बीच में कुछ बैठकों की संख्या निश्चित करी गई थी। यानी इस प्रकार से आप टोटल देखोगे तो संविधान सभा में ग्यारह सत्र हुए, लेकिन मैं चौबीस जनवरी वाले को भी सत्र मानता हूं, तो टोटल बारह सत्र हुए और बारह सेशन में एक सौ सड़सठ बैठकें संविधान सभा में कंडक्ट हुई। अब इस फैक्ट को कुछ लोग अलग-अलग प्रकार से पढ़ लेते हैं, इसे गलती हो जाती है। अगर संविधान सभा के मैं सत्रों की बात करूं तो सत्र हुए आपके बारह सत्र हुए। अब जहां ग्यारह लिखा है वो मैं बताऊंगा ग्यारह क्यों दिए होते। कुछ लोग क्या करते हैं कि चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की जो बैठक हुई थी वो अकेली हुई थी, उसको कुछ लोग क्या मानते हैं, उसको कुछ लोग जो है सत्र नहीं मानते, लेकिन वो वाकई में एक सत्र था, एक सेशन था। आगे आप पढ़ोगे कि संविधान सभा में कुल बैठकों की संख्या कितनी हुई, तो टोटल बैठकों की संख्या संविधान सभा में एक सौ सरसठ हुई। तो एक बेसिक फैक्ट निकल कर आया कि there were one there were sessions का जो नंबर था ये था बारह और जो नंबर ऑफ मीटिंग था वो था एक सौ सरसठ। अब जनरल बच्चा इस बात को सोचेगा, उसको लगे करण गुरुजी तो पढ़ाते थे कि प्यारे बच्चों नौ दिसंबर को ग्यारह बजे एक बैठक हुई और इस बैठक में इतने लोगों ने हिस्सा लिया। प्यारे साथियों, इस बार कुछ ऐसा नहीं है, इस बार कुछ अलग है। और अलग का मतलब है कि आपके कुछ चीजों को दूर करना, आपके कुछ कॉन्सेप्ट को सुधारना, आपके कुछ बातों को समझाना। मैं बुक बनाऊंगा, बहुत जल्दी बनाऊंगा, मोनू सिंह जी, मोनू बिश्नोई जी, मेरी बुक आएगी, बहुत अच्छी आएगी। तो ये आप समझ पा रहे हो इस चीज को। अगर आपसे कई प्रश्न पूछ ले एग्जामिनर के संविधान सभा में नंबर ऑफ सेशंस कितने हुए, तो बारह सेशन हुए। संविधान सभा में टोटल बैठकें कितनी हुई, तो संविधान सभा में बैठकों की संख्या एक सौ सड़सठ है।
ये सारी चीजें एक्सप्लेन मैंने क्यों आपके सामने करी हैं, इसके पीछे एक बड़ा बेसिक सा पॉइंट है। और वो पॉइंट क्या है कि आपको ये समझा देना कि संविधान सभा की पहली बैठक में जो आपको कंफ्यूजन रहता है, अब मैं बात करता हूं 9 दिसंबर 1946 से आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूं। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन विद्यार्थियों के मन में रहता है कि संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। इसमें कोई डाउट नहीं है, 100% आप एकदम सही हैं। पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। अब मेरे साथ जरा कहानी सुनिए और चीजों को आप समझिए। अब मैं आपको समझाऊंगा कुछ बेसिक और कुछ एडवांस लेवल की चीजें एकदम शुरू से। अब मैं आपको बातें बता रहा हूं 9 दिसंबर 1946 से, एकदम शुरू से बेसिक से सारी बातों को समझिए। संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई, इस पहली बैठक को 9 दिसंबर 1946 को कंडक्ट हुई। और ये कहां पर कंडक्ट हुई? तो दिल्ली में कंडक्ट हुई। दिल्ली में कहां? तो दिल्ली में सेंट्रल हॉल आपने सुना होगा, जिसे आप बोलते हैं केंद्रीय हॉल, ये वर्तमान में भी है। इसमें कंडक्ट हुई और 11 बजे संविधान सभा की पहली बैठक कंडक्ट हुई। कितने बजे? 11 बजे। तो ये एक फैक्ट हो गया कि संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को 11 बजे दिल्ली के सेंट्रल हॉल में हुई। 11 बजे क्यों हुई? बैठक और सत्र में बड़ा, बहुत बड़ा अंतर है जीडी सिंह मेरे भाई। एक सत्र के अंदर कई सारी बैठकें होती हैं, एक सेशन में कई सारी बैठकें कंडक्ट होती हैं, ये इनमें बहुत बड़ा अंतर है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई और संविधान सभा का प्रथम सत्र भी 9 दिसंबर 1946 को स्टार्ट हुआ। संविधान सभा के पहले सत्र में यानी पहली बैठक में आचार्य जेबी कृपलानी जी ने, अब हमें क्या करना था, हमें डिसाइड करना था कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन बनेगा। पहले दिन हमारी बैठक हो रही थी, तो संविधान सभा में अध्यक्ष के तौर पे आचार्य जेबी कृपलानी जी सामने आए और आचार्य जेबी कृपलानी जी ने, क्योंकि सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे आचार्य जेबी कृपलानी, बुजुर्ग नहीं थे लेकिन एक प्रकार से काफी ज्यादा लिटरेट थे कृपलानी, इन्होंने फ्रांस की संविधान सभा के आधार पर भारत की संविधान सभा में डॉक्टर सच्चिदानंद, सॉरी, सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा साहब का नाम जो है इन्होंने प्रपोज किया संविधान सभा में। क्यों किया? क्योंकि ये सबसे ओल्डेस्ट मेंबर हुआ करते थे, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे, इसलिए इनका नाम सबसे पहले संविधान सभा में रखा गया, क्योंकि सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा में सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। डिफरेंट क्या है सर दोनों में, अभी पता चलेगा, टेंशन ना लीजिए। और ये डॉक्टर जेबी, सॉरी, जेबी कृपलानी साहब उस समय आप बताऊं आपको तो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे और इन्होंने ही जेबी कृपलानी जी ने सच्चिदानंद सिन्हा का नाम प्रपोज किया कि इनको जो है भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष बनाया जाए तात्कालिक रूप से, क्योंकि सबसे एल्डेस्ट मेंबर थे। तो एक प्रश्न मैंने कभी आपसे polity फैक्ट में पूछा था कि संविधान सभा में बोलने वाले प्रथम नेता कौन थे? संविधान सभा में बोलने वाले प्रथम नेता का नाम था जेबी कृपलानी। बात समझ में आई आप लोगों के लिए? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने इनका नाम प्रपोज किया।
अब एक सबसे प्यारा प्रश्न आता है जिस प्रश्न पे लेकर हमारे बहुत सारे युवा कंफ्यूज रहते हैं, जिनको उत्तर नहीं पता होता कि संविधान सभा की पहली बैठक में कितने लोगों ने हिस्सा लिया। संविधान सभा की पहली बैठक में कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया, संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी उसमें कितने लोगों ने हिस्सा लिया। तो मेरी बात सुनेंगे, संविधान सभा की पहली बैठक में 207 सदस्यों ने हिस्सा लिया। आप किसी भी डॉक्यूमेंट को पढ़ोगे तो ये आपको प्रॉपर देखने को मिलेगा कि संविधान सभा की पहली बैठक में 207 मेंबरों ने हिस्सा लिया, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब इसमें कंफ्यूजन है, और कंफ्यूजन क्या है, अगर कोई पूछता है कि संविधान सभा के पहले सत्र में कितने लोगों ने हिस्सा लिया, तो इसका जो उत्तर होता है वो होता है 211। अब यही कंफ्यूजन है कि बहुत सारी किताबों में 211 लिखा रहता है या बहुत सारी किताबों में 207 लिखा रहता है। इस कंफ्यूजन को लोग दूर नहीं कर पाते। प्रथम सत्र जो हुआ था इसके बारे में कहा गया कि पहले सेशन में टोटल लोगों ने हिस्सा लिया वो थे आपके 211, यानी प्रथम सत्र हुआ। इसकी तिथि क्या थी, तो मैंने आपको तिथि अभी बताई थोड़ी देर पहले। तिथि आप जो देख रहे हो यहाँ पर, ये तिथि है 9 दिसंबर 1946 से लेकर आप कह सकते हो ये 23 दिसंबर 1946 तक का जो पीरियड था, इस पूरे पीरियड की बात करोगे तो इसमें 211 सदस्यों ने हिस्सा लिया था। और प्रथम बैठक की बात करोगे यानी पहले दिन की बात करोगे तो पहले दिन 207 लोगों ने हिस्सा दिया था। लेकिन दोनों चीजें हुई कब थी? दोनों चीजें हुई थी आपकी 9 दिसंबर 1946 को। इसीलिए आप किसी किताब में 211 पढ़ते हो और किसी किताब में 207 पढ़ते हो। अब मुझे बताओ कि डाउट आपका क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? कितने विद्यार्थी हमें लाइव देख रहे हैं, हैं? ये डाउट आपका क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? भाई सभी के सभी विद्यार्थी क्लास को लाइक कर दे। और आज हमने थोड़ा डिफरेंट कॉन्सेप्ट उठाया है तो आपकी संख्या बढ़नी चाहिए कम होने की बजाय, because you are exploring the much level. या आप चाहते हो कि बेसिक Polity चलती रहे हमारी? बताइए समझ में आया? कितने लोगों की समझ में पॉइंट अभी क्लियर हो गया कि सर ये डाउट रहता था, आज आपकी समझ में पॉइंट आ गया कि नहीं आया? बताओ भाई। Yes sir clear, Tejveer Singh Sadabad yes sir, जी सर क्लियर, क्लियर क्लियर ना? किसी को पढ़ा दोगे इस पॉइंट को अब एकदम क्लियरली, एकदम क्लियर हुआ? ये क्लास मास्टरों के लिए है जो विभिन्न विभिन्न जगह पर पढ़ा भी रहे हैं। पॉजिटिव एनर्जी कह रहे हैं सर फिर से। संजय कुमार तिवारी, अरे समझ में आ गया कि नहीं आया ये बताओ। सपना सिन्हा, समझ में आ गया? पॉइंट इज क्लियर, वो तो आप लोग करते जाओ। यस सर क्लियर, सर फिर से प्लीज। बेटा फिर से इसमें कुछ भी नहीं है, एक बेसिक सी बात है। संविधान सभा में सदस्यों की संख्या पहली बैठक में 207 थी और प्रथम सत्र में सदस्यों की संख्या 211 थी।
टेंशन ना लो तेजवीर, मैं सबके डाउट क्लियर कर दूंगा, सबके डाउट हैंडसम लेवल, सबके डाउट बड़े लेवल पे यहाँ क्लियर कर दिए जाएंगे। ये क्लास का पर्पज ही यही है, ठीक है भाई। विश्वजीत देवा बहुत बहुत धन्यवाद। चलो आगे बढ़े, हम आगे बढ़े, चलिए लिख लिया, ये आपका एकदम क्लियर हो जाता है, इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट आपके मन में नहीं बचता। तो संविधान सभा की पहली बैठक अगर आपके सामने आए और पूछे आपसे कि संविधान सभा की पहली बैठक में, पहली बैठक यानी 9 दिसंबर 1946 को हुई, तो एक बेसिक प्रश्न बनता है, क्योंकि इसमें कुछ बच्चे भी क्लास को देख रहे होंगे जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं। तो बाबू इसमें देखो एक प्रश्न बनता है कि इसके अध्यक्ष कौन थे पहली बैठक के। तो इसमें जो अस्थायी अध्यक्ष थे उनका नाम था सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। ये बहुत ही बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, इस बेसन है, इसको आप लोग एक बार सुन लेंगे तो आपको याद रहेगा। ये इसके प्रथम अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा। एक प्रश्न समझ में आ गया आप लोगों के, नहीं आया कोई डाउट इसमें? अब आता है कि प्रथम बैठक में ही एक संविधान सभा के उपाध्यक्ष चुने गए थे, यानी उपाध्यक्ष की बात करूं मैं, संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे, ये भी अपने आप में एक बड़ा प्रश्न है। संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे, ये प्रश्न भी आपके सामने पूछा जाता है। संविधान सभा के में उपाध्यक्ष दो प्रकार से रहे, एक तो रहे मनोनीत, मनोनीत, मनोनीत का मतलब होता है नॉमिनेटेड। तो यहां से एक प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है कि संविधान सभा में पहले मनोनीत उपाध्यक्ष का नाम क्या था, तो इनका नाम था फ्रैंक एंथोनी। फ्रैंक एंथोनी संविधान सभा के पहले नॉमिनेटेड उपाध्यक्ष हुआ करते थे और इनका नाम का प्रपोजल दिया था सच्चिदानंद सिन्हा ने, ठीक है। ये कौन थे? फ्रैंक एंथोनी। संविधान सभा के मनोनीत उपाध्यक्ष हुआ करते थे फ्रैंक एंथोनी। बात समझ में बात आ रही है? फ्रैंक एंथोनी कैसे थे? मनोनीत थे। संविधान सभा के जो एक्चुअल उपाध्यक्ष बने, यानी एक्चुअल उपाध्यक्ष की अगर बात करूं तो 25 जनवरी 1947 को संविधान सभा के उपाध्यक्ष बने थे एच सी मुखर्जी। कौन बने थे? हरेंद्र कोमर मुखर्जी, आपने नाम सुना होगा, एच सी मुखर्जी। ये संविधान सभा के उपाध्यक्ष बने थे। कब बने थे मेरे प्यारे भाई? 25 जनवरी 1947 को। बाद में क्या हुआ कि इनका जो वैकेंसी था या इनका जहां से चुनाव लड़ा था, एच सी मुखर्जी बंगाल के हुआ करते थे, इनका जो पद था एच सी मुखर्जी साहब का, वो चला गया कहां? वो पद चला गया पाकिस्तान के साथ बंटवारे में। बंटवारे के बाद फिर दोबारा इन्होंने चुनाव लड़ा तो एच सी मुखर्जी दोबारा से 16 जुलाई 1947 को दोबारा फिर से एच सी मुखर्जी अध्यक्ष बन, उपाध्यक्ष बने थे एच सी मुखर्जी। अच्छा, एक बहुत बड़ा एक और आप लोगों ने सुना होगा कि संविधान सभा में उपाध्यक्षों की संख्या पहले 5 रहनी थी, बाद में बोला कि संविधान सभा में उपाध्यक्षों की संख्या 2 रहेगी।
ठीक है, तो इसमें वीटी कृष्णामाचारी, वीटी कृष्णामाचारी दीवान थे बड़ौदा के, तो इनको भी वीटी कृष्णामाचारी, इनका भी नाम प्रपोज हुआ। और दो अध्यक्ष रहे एच सी मुखर्जी और वीटी कृष्णामाचारी, वीटी कृष्णामाचारी। अब आप पूछे गुरुजी इसमें अंतर क्या है, तो बेटा इसमें बेसिक सा अंतर है। बेसिक सा अंतर क्या है, संविधान सभा के पहले, संविधान सभा के पहले निर्वाचित उपाध्यक्ष कौन थे, तो उनका नाम है एच सी मुखर्जी। संविधान सभा के पहले मनोनीत उपाध्यक्ष कौन थे, तो उनका नाम है, क्या नाम है उनका, फ्रैंक एंथोनी। उनका नाम क्या दोगे आप, उनका नाम होगा फ्रैंक एंथोनी। जयपुर रियासत से वीटी कृष्णामाचारी, हाँ वीटी कृष्णामाचारी बिल्कुल, पहले बड़ौदा फिर जयपुर यहाँ पर, बिल्कुल ठीक है सर। पहले दिन वाला पोस्टर ज्यादा अच्छा था, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, पोस्टर की टेंशन ना लीजिए, पोस्टर पोस्टर होते रहेंगे, टेंशन की उसकी जरूरत नहीं है आपको। पहले आप इन चीजों को समझने की कोशिश करें क्या चल रहा है। संविधान सभा के उपाध्यक्ष को लेकर आपके डाउट क्लियर हुए, इसमें बहुत बच्चों को डाउट था, संविधान सभा के उपाध्यक्ष फ्रैंक एंथोनी थे, संविधान सभा के उपाध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे, तो जो किताबों में दिया है वो एच सी मुखर्जी दिया है, वो संविधान सभा के निर्वाचित उपाध्यक्ष थे। और अगर कभी आपसे पूछ ले कि एच सी मुखर्जी किस तारीख को बने, तो 25 जनवरी 1947 को बने थे। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के जो उपाध्यक्ष बने थे वो हुआ करते थे आपके फ्रैंक एंथोनी। ये बात कितनी विद्यार्थियों को क्लियर हो चुकी है एकदम। दो सदस्यों को अंतर और बताइए सर, दो सदस्यों का डिफरेंस कौन सा? पढ़ाई में मन नहीं लगता तो बेटा खेती करे। बैठक और सेशन में क्या डिफरेंस है, इन सारी बातों के बारे में बात करेंगे क्लास के अंत में। ये सारी चीजें आपको डिफरेंस करके बताएंगे कि बैठक और सेशन में क्या अंतर है। एक बात मुझे आप बताइए कि आज हमारी लोकसभा में सत्र नहीं होते, लोकसभा के सत्र चलते, विंटर सेशन चल रहा है, उसमें कितनी सारी बैठकें होती हैं। सत्र होता है एक पीरियड ऑफ टाइम, दो महीने, चार महीने, एक महीने का सेशन कहते हैं। और बैठक होती है कि उसके अंदर होने वाली बैठक है। आप आज मिले, आप कल मिले, आप परसों मिले, ये बैठक है। आप मेरे से पूछेंगे गुरुजी एक बात बताइए, साल और महीने में क्या अंतर होता है? बेटा जैसे सत्र होता है वो साल है और महीना उसके अंदर होता है। आप मुझसे पूछे गुरुजी बताइए महीने और दिन में क्या अंतर होता है, तो जैसे महीने और दिन में अंतर है उसी प्रकार का सत्र और बैठक में अंतर है। सत्र बड़े होते हैं, बैठक छोटी होती है, सत्र के अंदर बैठक हो रही होती है। ये एक प्रोविजन है जो आपको समझना है। लोग सचिन कुमार जी कह रहे हैं यूपीएसआई के लिए सफिशियंट है ये। सचिन कुमार जी यूपीएसआई के लिए सफिशियंट मान रहे हो आप इसको? मेरे दोस्त, मेरे भाई, यूपीएसआई से हजार गुना ऊपर है जी, हजार गुना ऊपर है उससे। यूपीएसआई में तो हमने पिछली बार जो polity पढ़ाई थी उत्कर्ष में वही फंस गई थी। इन सारी चीजों को पढ़ने की जरूरत नहीं यूपीएसआई के लिए, आपको बेसिक पढ़ना है। 9 दिसंबर, 11 दिसंबर, 13 दिसंबर, लक्ष्मीकांत की जो किताब होती है यूपीएसआई के लिए सफिशिएंट होती है। और हम जो पढ़ने लग रहे हैं ये लक्ष्मीकांत की किताब से बहुत अलग जा रहा है। तो यूपीएसआई तो बहुत छोटा सा ही अपने आप में एग्जाम है, उसकी polity को टारगेट करने के लिए आप बेसिक चीज पढ़ो और बार बार उससे रिवीजन करोगे तो आपकी polity स्ट्रांग हो जाती है।
ठीक है, बात समझ में आ गई? Yes sir, clear. IAS level, UPPSC, UPSC level, ये तो बात समझ में आ गई, एकदम क्लियर है पॉइंट। कोई डाउट इसमें किसी विद्यार्थी को? कोई डाउट नहीं है, मजा आ रहा है, पॉइंट एकदम क्लियर है। अब पढ़ते हैं संविधान सभा की दूसरी बैठक के बारे में। तो संविधान सभा की दूसरी बैठक, जो बच्चों को अक्सर डाउट रहता है, गुरुजी संविधान सभा की दूसरी बैठक कितनी तारीख को हुई, संविधान सभा की दूसरी बैठक कितनी तारीख को हुई। तो पहली बैठक में एक प्रश्न और बन जाता है आपके एग्जाम में कि संविधान सभा की पहली बैठक में कितनी महिलाओं ने भाग लिया था। महिलाओं की संख्या और लिख लेंगे। संविधान सभा की पहली बैठक में महिलाओं की संख्या कितनी थी? तो महिला इसमें दस हुआ करती थी, दस। देखो अब जो आगे लेवल पे चलोगे तो लेवल तो किसी चीज का बदलता नहीं है। अगर आप और बड़े लेवल पे चलोगे तो कई प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाते हैं जो आपको पढ़ने पड़ते हैं। जैसे मैं अगर आपको यूपी टीजीटी पीजीटी में लेकर चलूं तो पहली जो बैठक थी संविधान सभा की, पहली बैठक को शोक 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 बैठक कहते हैं। पहली बैठक को शोक बैठक कहते हैं। क्यों कहते हैं? ये भी एक प्रश्न है जो आजकल एग्जाम में बनता है। कोई बच्चा बता सकता है कि पहली बैठक के दिन किसकी मृत्यु हुई थी? पहली बैठक को शोक बैठक के नाम से क्यों जाना जाता है? कोई बच्चा बता सकता है कि पहली बैठक को शोक बैठक क्यों कहते हैं? कोई बता सकता है पहली बैठक को शोक बैठक क्यों कहते हैं? पहली बैठक को शोक बैठक क्यों कहते हैं? दस ही थी गुरुजी। हाँ बताइए, शोक बैठक क्यों कहते हैं पहली बैठक को? इसमें किसका निधन हुआ था? किसका निधन हुआ था पहली बैठक में? इसको शोक बैठक क्यों कहते हैं? कोई बता सकता है मेरे को? Polity के कारण मेरे इंटरव्यू बेस्ट आ गया था UBS for the DC post, deputy collector Sanjay Kumar Tiwari, आपका इंटरव्यू अच्छा गया है, डिप्टी कलेक्टर बनोगे आप, बहुत बढ़िया, हमारा आशीर्वाद प्रेम आपके साथ है। अगर डीसी बन रहे हो तो, बाकी बन रहे हो तब भी आपके साथ ही है। बताइए भाई क्यों? एस एन सिन्हा दी नहीं, पासवान देव जी नहीं। इस दिन क्या हुआ था कि बंगाल के एक सदस्य थे, इनका नाम था प्रसन्न देव रैकुट, इनका नाम हुआ करता था प्रसन्न देव रैकुट। अब मैं यही चीजों के लिए इसको कहते हैं polity extra fact. Prasanna Dev Raikut Bengal के एक मेंबर हुआ करते थे। इनका संविधान सभा में पहले दिन इनका निधन हुआ था, तो इनका शोक एक प्रकार से संविधान सभा में मनाया गया था, इसलिए संविधान सभा की पहली बैठक को शोक बैठक के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रसन्न देव रैकुट बंगाल से हुआ करते थे, इनका निधन हो गया था। तो ये इंफॉर्मेशन अपने आप में आपको मिलती है, प्रसन्न देव का निधन हो गया था। बिल्कुल बहुत बढ़िया इंफॉर्मेशन आपने दी है, बहुत बहुत बढ़िया। तो ये थी पहली बैठक की कुछ बातचीत जो आपने समझी, आपने सुनी कि पहली बैठक क्या थी, पहली बैठक में क्या क्या चीजें हुई थी, आपने जानी। मुझे पूरी उम्मीद है आपको इसको पढ़ के मजा आया होगा। अगर मैं और भी आपके सामने बात करूं, अब बात करते हैं हम सेकंड बैठक की, संविधान सभा की द्वितीय बैठक की बात करते हैं। द्वितीय बैठक कब हुई? तो देखो सेकंड बैठक जो संविधान सभा की हुई वो ही 10 दिसंबर 1946 को। बहुत सारे विद्यार्थियों को लगता है कि नहीं वो 11 तारीख को हुई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। संविधान सभा की दूसरी बैठक 10 दिसंबर 1946 को हुई थी और इस बैठक की अपने आप में एक बड़ी चीज है। पहली बैठक 10 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की कंडक्ट हुई थी।
और इसी बैठक में, इसी बैठक में कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन होगा इसके बारे में वार्ता हुई थी, संविधान सभा के अध्यक्ष के बारे में, अध्यक्ष के बारे में। और मैं आपको बता दूं कि संविधान सभा के अध्यक्ष के बारे में वार्ता हुई, संविधान सभा के अध्यक्ष का चुनाव के लिए प्रक्रिया की बातचीत चली। अब यह कहा कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन होगा, इसके लिए बातचीत चली कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन होगा। सच्चिदानंद सिन्हा उस समय संविधान सभा के अध्यक्ष हुआ करते थे। अब स्थायी अध्यक्ष का चुनाव हो रहा था, तो सच्चिदानंद सिन्हा जी के पास कहा कि अब इसका अध्यक्ष कौन बनेगा। तो ये जो वार्ता चली, इसका जो पूरा प्रारूप बना वो 10 तारीख को बना था। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक हुई और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे वो राजेंद्र प्रसाद बने। अब यहां पर भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है, कौन बने? राजेंद्र प्रसाद बने। यहाँ पे एक बड़ा अच्छा सा प्यारा सा पॉइंट है, जब ये अध्यक्ष बने संविधान सभा के राजेंद्र प्रसाद, तो क्या इनका चुनाव हुआ था? नहीं, ये निर्विरोध बने थे। मैं आपको एक कहानी बताता हूं, अनअपोज्ड थे। जब सच्चिदानंद सिन्हा ये थे अनअपोज्ड, जब सच्चिदानंद सिन्हा के पास, सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के सामने गए और संविधान सभा के सामने उन्होंने जाकर कहा कि आज संविधान सभा के अध्यक्ष का चुनाव हो रहा है, लेकिन मेरे पास एक ही व्यक्ति का चुनाव का पर्चा आया है, तो इसीलिए संविधान सभा में चुनाव न होने की बजाय मैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष निर्विरोध रूप से घोषित करता हूं। ऐसा सच्चिदानंद सिन्हा जी ने कहा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के निर्विरोध अध्यक्ष के रूप में चुने गए। संविधान सभा में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो प्रारूप था, जो पेश किया गया था, उसमें दो प्रस्तावक थे और दो अनुमोदक हुआ करते थे। ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछे नहीं जा रहे हैं कि दो अनुमोदक कौन थे, दो प्रस्तावक कौन थे, लेकिन दो प्रपोजल थे और दो सेकेंडर्स थे जिन्होंने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर प्रपोजल किया और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का नाम गया सच्चिदानंद सिन्हा जी के पास। सच्चिदानंद सिन्हा जी ने कहा कि मेरे पास एक ही नाम आया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, और उन्होंने कहा कि मैं आज 11 दिसंबर 1946 को इस संविधान सभा का अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को घोषित करता हूं। मैं आपको बताऊं कि पहले अध्यक्ष नहीं कहते संविधान सभा के अध्यक्ष को, पहले से चेयरमैन कहा करते थे। तो chairman of the assembly was addressed, the chairman of the assembly was declared by Sachidanand Sinha doctor Rajendra Prasad. तो ये भी अच्छा प्रश्न बन सकता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को उनके नाम का जो जिक्र किया गया वो किसने किया। आयोग दिसंबर को दूसरी बैठक को मानेगा ही नहीं। राजेश कुमार जी आयोग के भांग खा के बैठा है। एक्चुअली आप लोग आयोग को मूर्ख मानते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आयोग को आप बेवकूफ मानते हो। किसी किताब में लिखा है ये बात कि संविधान सभा की दूसरी बैठक 11 तारीख को हुई थी? नहीं। लक्ष्मीकांत साहब ने भी अपनी किताब में ये नहीं लिखा कि संविधान सभा की दूसरी बैठक। लक्ष्मीकांत साहब ने अपनी किताब में ये लिखा है कि संविधान सभा की 11 दिसंबर की बैठक में संविधान सभा के उपाध्यक्ष बने थे डॉक्टर राज, अध्यक्ष बने थे राजेंद्र प्रसाद जी। उन्होंने ये नहीं कहा कि प्रथम बैठक में क्या हुआ, दूसरी बैठक में क्या हुआ।
बात समझ में आ रही है? आवाज आ रही है अभी आपको? जेबी कृपलानी और पटेल, ठीक है, समझ में आ गया पॉइंट? समझ में आ गया? समझ में आ गया? समझ में आ गया पॉइंट? कोई डाउट किसी को? कोई डाउट किसी को? एकदम क्लियर है? कोई समस्या? चलिए, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया, कोई समस्या नहीं है, बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिली है। तो ये होगी संविधान सभा की पहली बैठक के बारे में पूरा का पूरा प्रारूप मैंने आपको समझा दिया, पूरी की पूरी बातें मैंने आपको बता दी, ठीक है। तो संविधान सभा के निर्विरोध अध्यक्ष बने गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद आप देखते हो संविधान सभा की जो तीसरी बैठक हुई, तीसरी बैठक हुई थी 12 दिसंबर 1946 को, और 12 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक में, तीसरी बैठक में विचार हुआ उद्देश्य प्रस्ताव पर। उद्देश्य प्रस्ताव का जो प्रारूप बनकर तैयार हुआ था वो 12 दिसंबर को बनकर तैयार हुआ था कि उसका प्रस्ताव का प्रारूप कैसा रहेगा, उद्देश्य प्रस्ताव का प्रारूप कैसा रहेगा, ये 12 तारीख को बनकर तैयार हुआ था। इसका प्रारूप ये कैसा इसका प्रारूप रहेगा, ये 12 तारीख को बनकर तैयार हुआ था इसका प्रारूप। और 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया जवाहरलाल नेहरू ने, यानी उद्देश्य प्रस्ताव पेश हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने इसको पेश किया था 13 दिसंबर 1946 को। बात समझ में आपकी आ रही है कि नहीं आ रही? बोलो हाँ या ना। दिस पॉइंट इज क्लियर? ये बात आपके समझ में आ रही है? समझ में आ रही है? उद्देश्य प्रस्ताव पेश कब हुआ था, ये प्रश्न पूछा जाता है, उद्देश्य प्रस्ताव पेश कब हुआ था? तो उद्देश्य प्रस्ताव पेश हुआ था आपकी 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया था। उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया था 13 दिसंबर 1946 को, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल है। किसने पेश किया था? तो जवाहरलाल नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था। अगर आपसे पूछे किसने पेश किया था, तो जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था, जवाहरलाल नेहरू। और उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार कब हुआ था? तो 23 जनवरी 1947, 23 जनवरी, हाँ, 23 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने स्वीकार किया था। तो दो प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाते हैं जो आपसे अक्सर पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों को आप याद रखेंगे, ये आपके लिए बहुत ही काम के प्रश्न हैं जो आपसे बार-बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? दिस पॉइंट इज क्लियर और नॉट क्लियर? लोग लिखे एक बार।
क्लियर? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉलिड, बहुत ही सॉलिड, बहुत ही सॉलिड। लिख लिया आप लोगों ने? कमेंट्स, इनके कमेंट्स नहीं आ रहे अभी मेरे तक। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉलिड, बहुत ही सॉलिड, बहुत ही सॉलिड, बहुत जबरदस्त, बहुत ही जबरदस्त। ठीक है, चलिए, कोई डाउट इसमें किसी विद्यार्थी को? कोई डाउट किसी डेली क्लास ज्वाइन करते हो? बहुत सर, सर मेरा नेम लीजिए, राजकुमार जी बहुत बढ़िया, नेहरू जी ने पेश करी थी, बहुत बढ़िया। नौ दिसंबर बीस दिसंबर, तीस दिसंबर तक बारह बैठकें होंगी ना? हाँ, ये तेईस दिसंबर तक बारह बैठकें हुई, तेईस दिसंबर तक बारह बैठकें नहीं ग्यारह बैठकें। आप ये गिनिए ना, ये पढ़िए ना, नौ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, कितनी हो गई ये? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। इसमें मुझे लगता है तेईस दिसंबर हमने गलत लिख दिया, टोटल ग्यारह, बाईस दिसंबर गलत लिख दिया, बाईस दिसंबर। टोटल बैठकों की संख्या आपकी ग्यारह है। टोटल जो आपकी बैठकों की संख्या है वो कितनी है? ग्यारह है, बारह नहीं है। टोटल बैठकों की संख्या आपकी ग्यारह है। टोटल ग्यारह सत्र होते हैं, नौ दस ग्यारह तेरह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस इक्कीस और तेईस। बिल्कुल टोटल आपके सत्रों की संख्या कितनी है? इक्कीस जनवरी पहले बताए थे, इक्कीस जनवरी दिसंबर के महीने में सारी बैठक हुई ना मेरे भाई, ये तो दिसंबर का महीना है ना ये भाई, जनवरी अलग है तो दिसंबर का महीना है। जो प्रथम बैठकें हुई, जो प्रथम सत्र हुआ, ये सिर्फ दिसंबर के महीने में हुआ था, तो ओनली दिसंबर का महीना है ये। पहला सत्र दिसंबर के महीने में हुआ था। मैं इंग्लिश में ही पढ़ाता हूँ, कोई समस्या की बात नहीं है। तो मेरे भाई उपेंद्र बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस है, जनवरी है वो, ये दिसंबर की बैठक है। पहले सत्र में दिसंबर की बैठक है, मैंने आपको ग्यारह बताई है मेरे दोस्त। तीसरी बैठक ग्यारह दिसंबर को हुई थी, तो क्या पूछ रही हो सोनिया? तो बारह दिसंबर को बेटा समझ ही नहीं पा रहे। देखो क्या लिखा है हम लोगों ने, हमने लिखा है कि नौ दिसंबर को पहली बैठक हुई, दूसरी दस को, तीसरी ग्यारह को, चौथी बारह को, तुमने दोबारा लिख दिया ना, चौथी बारह को, और पांचवी बैठक हुई आपकी तेरह दिसंबर को, पांचवी बैठक हुई तेरह दिसंबर को। तो आप एक प्रकार से डेट लिख लो ना उसमें, तो एकदम बेसिक सा पॉइंट है, उसमें आपको करना क्या है भाई, सिंपल है। नौ तारीख को पहली, दस तारीख को दूसरी, ग्यारह को तीसरी, बारह को चौथी, और ये एक दो तीन चार पांच। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि उद्देश्य प्रस्ताव, ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि उद्देश्य प्रस्ताव ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा की कौन सी बैठक में पेश किया था? ये प्रश्न पूछा गया, कौन सी बैठक में पेश किया था? तो इसका उत्तर क्या होगा सभी बच्चे लिखें, इसका आंसर क्या होगा? संविधान सभा की पांचवी बैठक। ये फिफ्थ है, ये फोर्थ है, ये थर्ड है, ये सेकंड है और ये आपकी फर्स्ट है। इस दिन क्या हुआ था? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने थे। तो एकदम अच्छे प्रकार से चीजों को याद रखना है। इस दिन क्या हुआ था? उपाध्यक्ष के लिए सहमति बनी, सॉरी अध्यक्ष के लिए सहमति बनी थी। अध्यक्ष कौन बनेगा इसके लिए सहमति बनी थी। इस दिन क्या हुआ था? इस दिन स्थायी अध्यक्ष का चुनाव हुआ था। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इस दिन क्या हुआ था? प्रारूप बना था किसका? उद्देश्य प्रस्ताव का। लीजिए, बहुत ही सिंपल है। और ये जो डेटा मैं आपको बता रहा हूं ना, ये भारत सरकार की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। जब भी आप पढ़ोगे, किसी भी डिबेट को पढ़ोगे, संविधान की कोई भी डिबेट पढ़ोगे, तो ये डेटा आपको हर जगह देखने को मिल जाएगा। भारत सरकार ने डेटा पब्लिश कर रखा है कि पहले सत्र में कितनी बैठकें हुई थी। तो ये नौ तारीख, दस तारीख, ग्यारह तारीख, ये संविधान सभा का डेटा जो है ये भारत सरकार ने पब्लिक कर रखा है। और भारत सरकार के डेटा को आप पढ़ोगे तो आपको अक्सर ही हर जगह देखने को मिल जाएगा। तो भाई बाईस जनवरी को तो स्वीकार किया था उद्देश्य प्रस्ताव। तुम बार बार इस बात को राजेश क्यों लिखना चाह रहे हो? उद्देश्य प्रस्ताव बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार किया गया था। तुम बाईस दिसंबर के पीछे क्यों पड़ गए हो? पांचवी बैठक में पेश किया था। समझ में आ गया? पांचवी बैठक में संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया था। जिन बच्चों की समझ में नहीं आ रहा है, जिन बच्चों की समझ में नहीं आ रहा है, वो थोड़ी सी स्टडी करेंगे तो चीजों को समझ जाएंगे। बहुत ही बेसिक बेसिक चीजें हैं, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। शशांक चतुर्वेदी जी कह रहे हैं हमने आपका कोर्स ही परचेज किया है। शशांक जी बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद। बात समझ में आ गई। ये आपकी पहली बैठक होगी, शोक दिवस हो गया, सब कुछ क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं संविधान सभा की बैठकों के बारे में। इस प्रकार संविधान सभा की बैठक चली, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, एक सौ सड़सठ संविधान सभा की बैठकें हुई। आप नहीं याद कर सकते, आपको याद करना संभव ही नहीं है। इन्हीं संविधान सभा की बैठकों को चलती चली गई। संविधान सभा के अध्यक्ष, तो अभी तक आपके दिमाग में क्या क्लियर हुआ? सबसे पहली मैं बात बताऊं आज की क्लास में, तो एक तो आपके दिमाग में क्लियर हुआ संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे, अध्यक्ष उपाध्यक्ष का निर्वाचन कैसे हुआ था, संविधान सभा की बैठक किसे कहते हैं, संविधान सभा के सत्र किसे कहते हैं, सत्र किसे कहते हैं, सत्रों की संख्या बारह और बैठकों की संख्या एक सौ सड़सठ। संविधान सभा की पहली बैठक किस तारीख को हुई, कि आप अभी तक इन सारी चीजों से आप एकदम क्लियर है। बताओ कोई डाउट है किसी विद्यार्थी को? पहली बैठक और पहला सत्र किस तारीख को हुआ, इसमें कितने सदस्य थे और इसमें कितने मेंबर थे, सभी को एकदम क्लियर है। इसमें कोई प्रकार का डाउट, इसके आसपास के सभी प्रकार के फैक्ट भी आपको जानकारी हो चुकी है, सारे फैक्ट आप जान चुके हो।
सारे फैक्ट आप लिख चुके हो, सारी की सारी जानकारी आपको हो चुकी है। मतलब ये क्या बोलना चाह रहे हो आप? उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया था? ओके, उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 को। ये ये था क्या प्रश्न आपका? ये था क्या? नहीं नहीं, सब गलत लिख रखा है। 141 बैठकें कभी नहीं, एक सौ सड़सठ बैठकें हुई हैं। ये पूछना चाह रहे थे क्या बेटा? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, ये डाउट था क्या आपका? ठीक है, जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार किया था। ठीक है, चलिए समझ में आ गया। तो ये आपका पॉइंट एकदम क्लियर हो गया। अब आते हैं, बात आते हैं संविधान सभा में कितने वाचन हुए। संविधान बनने लगा, जब संविधान बनने लगा तो संविधान की प्रक्रिया चलने लगी, संविधान पूरा बन के तैयार होने लगा। संविधान बनने लगा, संविधान बनने लगा, संविधान पे काम होने लगा। तो संविधान कहा कि संविधान जो है किस प्रकार बन रहा है, संविधान की बातें किस प्रकार चल रही हैं। तो संविधान को बनाने के लिए एक प्रारूप समिति का गठन किया गया। अब मैं आपको बता दूं कि संविधान बनाने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी प्रारूप समिति। आप लोगों ने आज तक खूब पढ़ा होगा प्रारूप समिति। प्रारूप समिति का गठन हुआ था 29 अगस्त 1947 को। आप लोगों ने पढ़ा होगा। इस तारीख को प्रारूप समिति का गठन किया गया था 29 अगस्त 1947 को। ठीक है, 29 अगस्त सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन किया गया था। अब एक बहुत अच्छा प्रश्न आजकल एग्जाम में पूछा जा रहा है कि प्रारूप समिति का प्रस्ताव किसके द्वारा पेश किया गया था? कोई बच्चा आप में से बता सकता है कि प्रारूप समिति का प्रस्ताव किसने पेश किया था? कोई बच्चा है जो बता सकता है इस इंफॉर्मेशन को? प्रारूप समिति का प्रस्ताव, समिति का प्रस्ताव किसने पेश किया था? किसने पेश किया था? कोई बता सकता है? प्रारूप समिति का प्रस्ताव किसने पेश किया था? कोई बच्चा है जो बता सकता है इस इंफॉर्मेशन को? प्रारूप समिति का प्रस्ताव किसने पेश किया था? Thank you YouTuber Neha, thank you, thank you. बताइए प्रारूप समिति का प्रस्ताव किसने पेश किया था हमारे संविधान में? बहुत बढ़िया, सत्यनारायण सिन्हा ने किया था। बहुत अच्छा उत्तर दिया बच्चे ने। इनका नाम था सत्यनारायण सिन्हा। सत्यनारायण सिन्हा ने प्रारूप समिति का प्रस्ताव पेश किया था और इन्हीं के प्रारूप समिति के प्रस्ताव के आधार पर 29 अगस्त सैंतालीस को संविधान सभा के प्रारूप समिति का गठन हुआ। इसके अध्यक्ष बने थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ये आप सभी को जानकारी है। इसके अध्यक्ष कौन बने? Doctor B R Ambedkar.
ठीक है, सभी को पता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर इसके अध्यक्ष बने थे। तो एक प्रकार का प्रश्न यहां से आपके एग्जाम में बन जाता है। सत्यनारायण सिन्हा जी ने, सत्यनारायण सिन्हा जी ने इसका प्रस्ताव जो है ये पेश किया था। बहुत ही प्यारा प्रश्न है जो जनरली आपको किसी किताब वगैरह में देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों ने प्रश्न का उत्तर कहां से पढ़ा? आप लोगों ने कहां से पढ़ा? आप लोगों ने इसका उत्तर कहां से पढ़ा? सुरजीत कौर, बहुत बढ़िया, अच्छा लगा प्रश्न। एक प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है। अब इस प्रकार की समितियों के द्वारा संविधान सभा का कार्य चलना चलता रहा बनने का, हमारे संविधान को बनाती चली। तो प्रारूप समिति ने संविधान को जब बनाया तो संविधान की तीन बार रीडिंग हुई, यानी संविधान की तीन बार संविधान सभा की रीडिंग हुई। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रथम वाचन की। संविधान सभा का प्रथम वाचन ये एक, एक रीडिंग है, इसके बारे में आप पढ़ेंगे। संविधान सभा का द्वितीय वाचन, जब प्रारूप समिति बनाने लगी तो संविधान सभा के हमने तीन वाचन किए, तृतीय वाचन, द्वितीय वाचन और लास्ट में आता है संविधान सभा का तृतीय वाचन। तृतीय का मतलब है संविधान सभा की थर्ड रीडिंग। इसको आप लोग क्या नाम देते हो? थर्ड रीडिंग यानी अंतिम। इसको क्या नाम देते हो? सेकंड रीडिंग यानी दूसरी। ठीक है, आप लिखते जाएंगे सभी के सभी। और इसको नाम देते हो फर्स्ट रीडिंग यानी प्रथम। समझ रहे हो मेरी बात? बड़े ध्यान से चीजों को सुनना, किसी प्रकार का डाउट हो तो मेरे को बताना। संविधान सभा की जो पहली रीडिंग हुई ये हुई 4 नवंबर 1948 को। 4 नवंबर 1948 से लेकर 9 नवंबर 1948 तक संविधान सभा की पहली बैठक हुई। संविधान सभा की पहली बैठक एग्जाम में पूछी जाती है। संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई 15 नवंबर 1948 से, 15 नवंबर 1948 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक। संविधान सभा की तीसरी बैठक आपसे पूछी जाती है। संविधान सभा की तीसरी रीडिंग, रीडिंग पूछी जाती है। रीडिंग कब हुई? तो ये हुई आपकी 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। तो ये देखिए, ये आपके सामने कुछ फैक्ट है, इनको अब एक बार देखेंगे। ये संविधान सभा की सबसे छोटी रीडिंग थी, सबसे छोटी, इसे कहते हैं स्मॉलेस्ट। संविधान प्रथम दिन इस तारीख को पढ़ा गया, प्रथम बार इस तारीख को पढ़ा गया। संविधान सभा की सबसे बड़ी रीडिंग क्योंकि इसका जो पीरियड है ये ग्यारह महीने की सबसे बड़ी है, ग्यारह महीने की सबसे बड़ी, इलेवेंथ मंथ की सबसे बड़ी यानी लॉन्गेस्ट संविधान सभा की जो रीडिंग थी, that was the longest reading of the assembly, इसे कहते हैं संविधान सभा की सबसे बड़ी बैठक। चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास से ये हुई। इस दिन तारीख को आप नाम देते हैं संविधान सभा की अंतिम रीडिंग, संविधान सभा की लास्ट रीडिंग इसको नाम देते हैं, यानी संविधान को अंतिम बार पढ़ा गया, इसे नाम देते अंतिम रीडिंग, अंतिम वाचन, संविधान सभा का अंतिम वाचन। इसको आप एक बार लिखेंगे फटाफट से, सी विद्यार्थी लिखेंगे। सर पहले बता दिए थे एमपी दो हज़ार इक्कीस में मेरा क्वेश्चन गलत होना होता, आज पता चलता है फैक्ट क्या आयोग है ना, आयोग जब आंसर दिया होता तो लगा कि आयोग कुछ भी बना रहा है, लेकिन आज पता चला है आयोग सही था। कौन सा प्रश्न था आपका देव सिंह जी, कौन सा प्रश्न था देव सिंह जी, प्रश्न क्या था आपका, प्रश्न क्या था? बी एन राव ने संविधान सभा का पहला प्रारूप बनाया था, बी एन राव एक सिविल सेवक थे। आपका प्रश्न क्या पूछा था कमीशन ने? दूसरी बैठक नहीं, दूसरा वाचन, क्योंकि दूसरे वाचन में संविधान सभा में बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई थी। जो सेकंड वाचन हुआ था इसमें बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई थी। और अंतिम हमारा जो संविधान बना, बी एन राव कौन थे? बी एन राव एक सिविल सेवक हुआ करते थे, एक सिविल सेवक थे बी एन राव। उन्होंने संविधान का पहला प्रारूप बनाया था, भारतीय सिविल सेवक थे, पहला प्रारूप इन्होंने तैयार करके दिया था। बाद में डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को चुना गया उनतीस अगस्त सैंतालीस को। पहले डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे पश्चिम बंगाल से, पहले पश्चिम बंगाल की सीट चली गई थी पाकिस्तान में, और हमारे महात्मा गांधी चाहते थे कि भारत के संविधान का निर्माण कोई दलित करे, इसीलिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को पूना, एम जयकर साहब को बिठाकर पूना की सीट से डॉक्टर अंबेडकर साहब को जिताकर लेकर आए थे, और वो संविधान सभा के फिर प्रारूप समिति के अध्यक्ष बने थे। ठीक है, इस प्रकार से पूरा का पूरा क्रम चला। कितने विद्यार्थी हमारी क्लास को एंजॉय कर रहे हैं ताकि मुझे पता चले कि टेस्ट कैसा है लोगों का। अब लोग जनरल चीजें ज्यादा देखना पसंद करते हैं। अब देखो आदमी वही देखे जिसकी समझ में आएगी। अब क्या होता है कि ज्यादा फैक्ट में क्लास कंफ्यूजिंग हो जाती है, और जब क्लास कंफ्यूजिंग हो जाती है तो बच्चों को मजा कम आता है। तो इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ पूरी पूरी कि मैं थोड़े फैक्टों को एक परो दूँ, एक, एक, एक सारणी में परो दूँ आपके फैक्टों को, आप चीजों को समझ पाए। तो आप इस प्रकार की टेंशन बिल्कुल ना लिया करें, ठीक है। चलिए अभी समझ में आ गया, इसमें कोई डाउट किसी को? तो संविधान सभा अंतिम बार छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पढ़ी गई, और अंतिम बार जब पढ़ा गया संविधान तो इसी दिन हमारे संविधान सभा ने संविधान को स्वीकार कर लिया। अब एक प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत प्यारा सा बनता है, एक अच्छा प्रश्न आपके एग्जाम में आजकल बनता है, यानी अब मैं इसको निपटा रहा हूं। एक प्रश्न बनता है कि संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या क्या हुआ। तो इसके दो डेट है, इस तारीख को दो काम हुए, तो दो तिथि आप पढ़ते हो, एक आप लोग पढ़ते हो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, एक आप पढ़ते हो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को संविधान स्वीकार हुआ, तो इसको आप लोग स्वीकार बोलते हो, स्वीकार। और इस दिन संविधान लागू हुआ। दोनों मंत्र समझ आ रहे हैं? इस दिन संविधान लागू हुआ, इस दिन संविधान स्वीकार हुआ। जब संविधान को स्वीकार किया गया, पूरा स्वीकार हुआ, इस दिन संविधान लागू हुआ, तो इसे कहते हैं डेट ऑफ एग्जीक्यूशन, कि संविधान कब एग्जीक्यूशन हुआ, लागू हुआ, इसे कहते हैं अडॉप्टेशन। अब आंशिक रूप से अगर आपसे पूछे कि संविधान आंशिक रूप से लागू, तो आंशिक रूप से लागू भी संविधान आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। ये बात भी अपने आप में बिल्कुल ठीक है। आंशिक का मतलब होता है partially the constitution was adopted. मैं बात करूं अगर पार्शियली की, तो पार्शियली संविधान इसी तारीख को स्वीकार हुआ था। पार्शियली डेट बिल्कुल आपकी यही ठीक है। इस तारीख को 16 आर्टिकल यानी अनुच्छेद 5, 6, 7, 8, 9 पढ़े होंगे आप लोगों ने। अनुच्छेद 60 नाम सुना है, 60 में क्या होता है? 324, 360, 366 पढ़ा है आपने? 360, 360 गलत लिख दिया, 366, 366, 367, 380, 388, 391, 392 और 393। तो ये कितने हुए आपके आर्टिकल्स? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14। इसमें क्या क्या छूट गया अभी? 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 366, 367, 379 छूट गया। 379, 389, 379, 380, 379, 380, 388, 391, 392 और 393। अब आपके 16 हो रहे होंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 और एक आपका खुद 394 जिसको आप इंक्लूड करेंगे तो टोटल जाके आपके आर्टिकल्स की संख्या हो जाएगी, ये आपके 16 के 16 आर्टिकल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। 394 भी आपका एक आर्टिकल है। तो 16 आर्टिकल हमारे संविधान सभा में लागू हुए थे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसीलिए आप कहते हैं कि हमारा संविधान आंशिक रूप से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ था। ठीक है, कोई बात नहीं है, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, अब समझ में आ गया।
सर बस माफ कीजिए, अब मन से नहीं पढ़ा रहे हैं, कुछ नया फैक्ट तो दे रहे हैं पर विश्लेषण मन से मन से नहीं कर रहे हैं। चलिए अब विश्लेषण कर लेते हैं, ठीक है भाई जीडी सिंह जी, अब इसको यहीं रोकते हैं, विश्लेषण कर लेते हैं। देखो संविधान सभा के सोलह आर्टिकल क्यों लागू किए गए थे, संविधान सभा के इन सोलह अनुच्छेदों को ही हमने क्यों लागू किया था, इसके पीछे कारण क्या था। कुछ कुछ नई नई बातें मैं आपको समझाता हूं क्या क्या हुआ था। संविधान सभा के इन सोलह आर्टिकल को लागू करने के पीछे था कि हमारे देश का उस समय विभाजन हो रहा था, हमारे कंट्री में एक दरार पड़ चुकी थी और देश की सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है नागरिकता। तो उस समय हमारे देश में डिसाइड नहीं हो पा रहा था कि भारत का नागरिक कौन है, कौन पाकिस्तान का नागरिक है। इसीलिए हमने संविधान सभा में सबसे पहले डिसाइड किया कि भारत का नागरिक कौन है, हमने इसको डिसाइड किया। इसीलिए हमारे संविधान में सोलह आर्टिकल्स को तत्काल प्रभाव से लागू किया गया, जिसके माध्यम से हम ये पता कर सकें कि अपने देश को हम बचा सके, अपने देश को हम सजो सकें। इसीलिए हमने इन सोलह आर्टिकल्स को क्या किया, इन सोलह आर्टिकल्स को संविधान सभा में सबसे पहले लागू किया। बात समझ में आ गई। अब हम एक एक फैक्ट के बारे में थोड़ी बातचीत कर लेते हैं। 394 भी था, हाँ 394 हमने लिखा है बेटा, 394 भी था। तो इसी बात, इसी चीज को लेकर आप कह सकते हैं संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई। अगर ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ जाता है कि संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई, क्योंकि इस दिन अंतिम बैठक नहीं थी, तो याद रहे 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। एक नया प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है आजकल, संविधान सभा की अंतिम बैठक, सभी विद्यार्थियों ने बात पढ़ी होगी, संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई। सभी को ये बात पता भी होगी, सभी इसके बारे में जानते भी होंगे। लेकिन संविधान सभा की अंतिम बैठक में 24 जनवरी 1950 को हुई और इसी दिन संविधान सभा में आप सभी को पता होगा कि संविधान सभा में 296 मेंबरों में, दो सौ निन्यानवे मेंबरों में से 284 मेंबरों ने इस पर साइन किए और ये बारहवां अधिवेशन था, बारहवां संविधान सभा का सत्र था, अधिवेशन सत्र था। इस दिन भी भारत की संविधान सभा में दो सदस्यों ने संविधान सभा की सदस्यता ग्रहण की। इस दिन भी संविधान सभा के दो सदस्य नए बने थे। अब आप पूछेंगे कौन बने थे, ये कौन महारथी थे जो लास्ट दिन संविधान सभा के सदस्य बने थे? कोई बता सकता है आप में से? कोई बता सकता है कि दो लास्ट वाले दिन संविधान सभा के दो सदस्य बने, कोई इनके नाम बता सकता है? कोई बच्चा है जो इनके नाम बता दे? कोई बच्चा है जो इनका नाम बता दे कि संविधान सभा के दो मेंबर और कौन कौन थे जो अंतिम समय संविधान सभा के सदस्य बने? यानी अंतिम बैठक संविधान सभा की 24 तारीख को हुई और इस बैठक में संविधान सभा के सदस्य बने।
कोई बता सकता है इनके नाम? दो व्यक्ति कौन कौन थे? दो व्यक्ति, एक का नाम था, बिल्कुल सही बता रहे हो आप, रत्ना, यूट्यूबर नेहा बता रही है, रत्ना भरप्पा इनका नाम हुआ करता था। एक का नाम था रत्ना भरप्पा, ये अपने आप में नए व्यक्ति थे। ये कहां से थे? तो ये मुंबई से हुआ करते थे। रत्ना भरप्पा इनका पूरा नाम था, ये मुंबई से हुआ करते थे। एक दूसरे का नाम क्या था? दूसरे का नाम था Y N Parmar, Y N Parmar. तो वाई एन परमार साहब जो हुआ करते थे ये कहां से थे? हिमाचल प्रदेश से हुआ करते थे। तो दो सदस्य थे जो संविधान सभा के अंतिम बैठक में या अंतिम सत्र में भी संविधान सभा की सदस्यता ग्रहण करी। और इसी 24 तारीख को संविधान सभा में आप जानते हैं कि राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति बने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गान, इनको इसी तारीख को स्वीकार किया गया। अगर राष्ट्रीय झंडा की बात करें तो झंडा के बारे में आपको पता होगा कि झंडा स्वीकार हुआ था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। बाकी आप सभी के बारे में बात करते हो, सभी स्वीकार हुए थे इसी तारीख को। राष्ट्रपति 24 जनवरी को, राष्ट्रीय गीत 24 जनवरी को, राष्ट्रीय गान 24 जनवरी को, ये सारी चीजें जो है ये आपकी 24 जनवरी को हुई थी। ये बहुत ही क्लियर सा पॉइंट है, ये आपकी समझ में आ रहा है? बिल्कुल बताइए सौरभ कुमार जी, अब क्या बोल रहे हो? राज, राज सौरभ कुमार राज बताइए बेटा। वहां से पढ़ाना इतना पॉसिबल नहीं होता था, वहां से पढ़ाना इतना पॉसिबल नहीं हो पाता, इतनी चीजें नहीं पढ़ पाते। केजीएफ सुमित तो नहीं हो आप, हैं? वहां इतनी चीजें आप पॉसिबल नहीं हो पाती और इतनी चीजें आप पढ़ के आप ये जो क्लास है सभी विद्यार्थियों के लिए, बीपीएससी एग्जाम में इतना नहीं पूछता बेटा, इस क्लास का कुछ और ही पर्पज है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है फैक्ट बताइए। ठीक है मेरे भाई, जी म्यूजिक राजस्थान लव यू मेरे भाई। समझ में आ रहा है कुछ फैक्ट, समझ में आ रही है कुछ नई नई चीजें, कुछ नया नया क्लास में आपको जानने के लिए मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? ठीक है चलिए एक और, अब ये संविधान सभा की समितियां हैं, इनको थोड़ा जिक्र कर लेते हैं। संविधान सभा में समितियां कौन कौन सी थी? तो जहां पर भी आपको संघ नाम का शब्द मिले, जहां पर भी आप लेके यूनियन नाम का शब्द है, संघ समिति, संघ संविधान समिति, उसके अध्यक्ष होंगे जवाहरलाल नेहरू। जहां पर भी आपको संघ मिले उसके अध्यक्ष हैं जवाहरलाल नेहरू। जहां पर भी आपको प्रांत मिले उसके अध्यक्ष है सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति डॉक्टर बी आर अंबेडकर, मूल अधिकार समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल। बड़ी समितियां, मूल अधिकार उप समिति जेबी कृपलानी एग्जाम में पूछा जाता है, और अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी प्रश्न में पूछा जाता है। प्रक्रिया नियम, देखो नियम बनाने का कार्य कौन करेगा? संविधान सभा का अध्यक्ष करेगा, वही नियम बनाएगा। ये बहुत बेसिक बेसिक से प्रश्न है।
तो संविधान सभा के बारे में नियम बनाना, प्रक्रिया बनाना, किसी को बिठाना, किसी को खड़ा करना, ये सारे काम किए थे आपके एक व्यक्ति ने जिनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। राज्यों के लिए समिति जवाहरलाल नेहरू, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। संविधान सभा के कार्य संचालन समिति जीवी मावलंकर, सदन समिति पट्टाभी सीतारमैया, राष्ट्रीय ध्वज नेशनल फ्लैग समिति के बारे में क्वेश्चन बनता है तो ये हुआ कर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने राष्ट्रीय ध्वज बनाया था। इसका उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। पीडीएफ का लिंक हमने पिन कर रखा है, आप पीडीएफ का लिंक ले सकते हैं। बहुत ही इंफॉर्मेशन बेसिक थी जो मैंने लास्ट में बता दी। अब किसी बच्चे को कोई प्रकार का फैक्ट का डाउट है तो भी क्लास में समय है, आप मेरे से यहां से पूछ लीजिए, आपको सेटिस्फेक्शन देना मेरा कर्तव्य है। आप बताइए गुरुजी। अच्छा, राजेंद्र बाबू और नटवर लाल आपके गांव से थे, आपका घर जो है सिवान डिस्ट्रिक्ट में जिरदो, जिरादेई है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब यहां से कोई प्रश्न आपके मन में तो आप मुझसे पूछ लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने पिन कर रखा है, GS with Karan Chaudhary Telegram channel का नाम है। पिन नहीं टेलीग्राम चैनल का लिंक क्यों नहीं पिन है? GS with Karan Chaudhary sir class का लिंक पिन किया करो, ये फर्स्ट प्रायोरिटी है। टेलीग्राम चैनल पर देखो लिंक पिन है, आप लोग आप ले लीजिए टेलीग्राम चैनल का लिंक अभी पिन कर रही है team. GS with Karan Chaudhary, कोई बात नहीं है आपकी क्लास में, थैंक्स सर, थैंक यू. कोई भी डाउट अगर है तो आप पूछ लीजिए। एक बच्चा था कह रहा था सर फैक्ट के अलावा कुछ कॉन्सेप्ट चाहिए तो पूछिए, क्या क्या कॉन्सेप्ट आपको चाहिए। देखो इस क्लास में सिर्फ फैक्ट ही होते हैं, ये जो संविधान सभा के निर्माण होता है इसमें फैक्ट ही फैक्ट होते हैं। 16 दिसंबर 1946 को क्या हुआ था? भाई पूछ रहा है सर 16 तारीख को क्या हुआ था? अब मेरे भाई 16 तारीख को 9 को, 10 को, 11 को, 12 को, 13 को, 14 को, 15 को कुछ भी हुआ होगा। अब इतनी चीजें पहले तो ध्यान नहीं दिया कि 16 तारीख को क्या हुआ, 17 तारीख को क्या हुआ। हालांकि आप चाहो तो मैं ये भी पढ़ा सकता हूं आपको कि 16 को क्या हुआ, 17 को क्या हुआ। इधर से पिन होगा, सामने से, यहां से पिन होता है, ठीक है। 16 को क्या हुआ, 17 को क्या हुआ, लेकिन अभी इस पे आप ध्यान मत दीजिए। और बताइए, और कोई नई चीज, और कुछ नई चीज। अच्छा एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, कोई बच्चा उत्तर दे सकता है कि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी, संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, संविधान सभा की पहली बैठक में निमंत्रण पत्र किसने दिया था? कोई बता सकता है कि सभी सदस्यों के पास निमंत्रण पत्र गया था कि आप सभी को 9 तारीख को आना है, कहां आना है, 11 बजे आना है और दिल्ली संविधान सभा दिल्ली में सेंट्रल हॉल में आपको मिलना है। तो इसका निमंत्रण पत्र जो है ये किसने दिया था, आप कोई बता सकता है? आप में से कोई विद्यार्थी है जो बता दे इस बात को? राव प्रारूप समिति प्रस्ताव रखा था सर, हाँ बी आर राव ने भी रखा था पहला प्रस्ताव, लेकिन जिसको बाद में रिजेक्ट कर दिया था। कोई बता रहा है बीबी गिरी साहब, पॉसिबल हुआ, thank you sir, thank you Sanjay Kumar Tiwari ji, thank you, love you मेरे भाई। कोई विद्यार्थी है ऐसा इसमें जो बता सकता है इसका उत्तर कि उनका प्रारूप यानी उनको किसने आमंत्रित किया था? Thank you, thank you R N Roy, thank you. Drafting committee, फिर से ड्राफ्टिंग कमेटी क्या है? ड्राफ्टिंग कमेटी तो हम पढ़ते, ड्राफ्टिंग कमेटी आप सभी जानते हो। ड्राफ्टिंग कमेटी में सात मेंबर थे, भीम बोले, डॉक्टर भीम बोले, माधव कृष्ण कन्हैया। कल इसके बारे में बात कर लेंगे। इसमें सात मेंबर थे, दो खत्म हो गए थे, बाद में बनी, बहुत ही बेसिक सी चीज है। बीबी thank you Guru ji, very very thank you भाई राव अंबेडकर। कोई बता सकता है कोई विद्यार्थी के किसने इनवाइट किया था कि नौ तारीख को ही संविधान सभा की बैठक होगी? संविधान सभा के सचिव ने किया था। अब आपको कमेंट करके बताना है कि संविधान सभा के सचिव कौन थे। आप सभी विद्यार्थियों को बताना है कि संविधान सभा के सचिव कौन थे, सचिव। और क्लास कैसी लगी तो लास्ट में कमेंट करके अवश्य बताना। एक विद्यार्थी था, आज प्रश्न उठा रहे हो तो अभी आपकी मेहरबानी है सर, थोड़ा सा जोर देकर जोर देते अगर उन्हें दे, उन्हें क्लास नहीं चल रहा। मेरे भाई याद भी करवा दूंगा, टेंशन ना ले, देख मेरे साथ साथ सुन, फैक्ट बहुत ज्यादा है ना। संविधान सभा की पहली तारीख नौ दिसंबर को संविधान सभा की पहली बैठक हुई। नौ दिसंबर उन्नीस सौ चालीस संविधान सभा की पहली बैठक हुई, ग्यारह बजे हुई, दिल्ली में हुई। अगर आप कहो किसी से आपको मिलना है तो आप किसी से कैसे मिलोगे? भाई आपने कहा कि आ जाओ मिलते, नौ तारीख को आना, कहाँ आना? बोलो दिल्ली आना। कितने बजे आना? बोलो ग्यारह बजे आना। कहाँ आना? सेंट्रल हॉल में आना। संविधान सभा की पहली बैठक नौ तारीख को ग्यारह बजे हुई। एकदम क्लियर है पॉइंट, कोई डाउट तो नहीं इसमें। संविधान सभा की जो पहली बैठक थी वो सत्र का पार्ट थी। अब मैंने थोड़ी चीजें ज्यादा बताई हैं तो इसलिए आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है सभी चीजों को याद करने में। संविधान सभा की दूसरी बैठक ग्यारह, अगर आप लोग ऐसे याद करते हो, संविधान सभा की ग्यारह तारीख को बैठक हुई, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया और पहली बैठक में सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया। क्यों बनाया गया? क्योंकि वो सबसे बुजुर्ग थे। तो आज की क्लास में थोड़े से फैक्ट है, जब कल आप आर्टिकल वन से पढ़ोगे तो आपको क्या मिलेंगे? कॉन्सेप्ट मिलेंगे। तो कॉन्सेप्ट में एक चीज को पकड़ के चलते, ये जो क्लास होती है संविधान सभा की पूरी फैक्चुअल होती है मेरे भाई, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप कॉन्सेप्चुअल चीज डाल के चलोगे। आज मैंने कॉन्सेप्ट डाले भी हैं, मैंने सदन और सत, मैंने सत्र और आपको बैठक में अंतर समझाया है, मैंने आपको कंफ्यूजन काफी सारे दूर किए। अब आपको याद इसे खुद करना पड़ेगा। आर्टिकल जब एक से पढ़ेंगे तब मैं आपको एकदम बेसिक से जो है ड्राइव करके डेरिवेशन के द्वारा एकदम पूरा का पूरा याद कराता चला जाऊंगा। कोई समस्या की बात नहीं, एक दो बार इसको देखना। और इसमें क्या कॉन्सेप्ट बताऊंगा, संविधान सभा की पहली बैठक में प्रश्नदेव रुकट का निधन हो गया था, संविधान सभा शोक सभा थी।
ठीक है, बैठक तीन, बैठक ही, बैठक तीन हुई थी क्या सर? नहीं, ऐसा नहीं है मेरे भाई, ये बहुत गलत कॉन्सेप्ट है। संविधान सभा के पहले सत्र में ग्यारह बैठकें हुई थी, ग्यारह बैठकें हुई थी, ग्यारह कितनी हुई थी? ग्यारह। ठीक है मेरे भाई, तो एक बार इस क्लास में और कोई डाउट हो तो आप मुझे पूछना, इसको बार बार देखना। और एक काम क्या करो, ये पहला चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, अब कल से हमारी क्लास चेंज होगी, इसमें हमने बेसिक चीजों को थोड़ा बहुत आगे पीछे किया, उनको आप पढ़ लोगे, जो बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन है, मैंने काफी अच्छी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको दी है। ठीक है, अब आप लोग एक काम करना, इस क्लास के बाद में इसमें कमेंट किया करो, क्लास कैसी लगी इसको यूट्यूब पे जाके सभी के सभी कमेंट किया करो, मेरे को बहुत अच्छा लगता है। टेलीग्राम चैनल पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी एज इट इज। आर्टिकल कब से स्टार्ट हो गए? कल से स्टार्ट होंगे आर्टिकल, आर्टिकल कल से चलेंगे। ठीक है, क्लियर? क्लियर मेरे भाई? कल से चलेगी प्रस्तावना, तो कल का टॉपिक होगा हमारा प्रस्तावना। अभी काफी सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल गई है क्लास के बारे में, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आप लोग को कहाँ मिलेगी ये जो चैनल है जीएस विद Karan Chaudhary, इसको आपको ज्वाइन कर लेना है। इसी चैनल पे आपको इसकी टेलीग्राम पे पीडीएफ इसकी आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। ठीक है, क्लास कैसी लगी कमेंट अवश्य करना। लव यू गाइस, जय हिंद, नमस्कार, गुड नाइट।